Hello friends, Welcome to my YouTube channel EducationFly वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों ने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे चलिए स्टार्ट करते अपनी वीडियो को इसमें देखें डेट जो है लेफ्ट मारी है और ये डेट आपकी कोलेज वाले बताएँगे इसमें क्या डाली जाएगी बीच में है विशय यानि कि सब्जेक्ट विशय है सब्सब्जेक्ट प्रकरण टॉपिक जो भी आप पढ़ाने वाले हैं कोशल कोशल में जो practical में पूछा जाता है कितने तरह के कोशल होते है micro lesson plan में 5 तरह के कोशल होते है वो 5 कोशल में आपको explain कर दूँगी और जिस series में बताए जाएंगी वो उसी series में लिखे जाते है right में है कक्षा यानि किलास कालांश यानि कि period जो भी period आहो क्लास का समय अब भी 5 से 10 मिनट ही रहता है कोशल में आता है सबसे पहले आता है प्रस्तावना introduction part introduction part में आप स्टुडेंट से बहुत easy question पूछते हैं जो भी topic आप पढ़ाने वाले हैं उस से related कोई भी question पूछ लीजे इतने easy होने चाहिए कि स्टुडेंट सबको जवाब दे दे सबसे last में जो topic आपको पढ़ाना है वो question पूछे स्टुडेंट उसका answer नहीं दे पाएंगे क्योंकि वो उनके लिए नया होगा तो उद्देश अगतन में यही आएगा कि आज हम इस विशे के बारे में अध्यान करेंगे जैसे कि इसमें लिखा गया है इसमें जो next question आता है वो आता व्याख्यान अब आपने introduction दे दिया last में जो last वाला question है उस topic को आपको explain भी करना होता है तो वो आता व्याख्यान question में next में देखिए यह देखिए यहाँ पर व्याख्यान question है यहाँ पर व्याख्या की गई है उस part की जो आपको पढ़ाना है और उसके बार आता है question परवा कोशल question परवा कोशल में जो topic आपने पढ़ाया है उससे related student की knowledge चेक करेंगे student से question पुछेंगे तो उस सभी के answer देदेंगे जैसे कि इसमें क्या गया है यह देखिए question परवा में कुछ question पूछे गए है और student ने सभी के answer देदी इसी को बोलते है question परवा question next next है the strong question the strong question में आपको बच्चों को कोई एक chart show करना होता है उस chart इस तरह बनाया जाता है कि जो question आप पूछने वाले उसके answer उसी chart में हो तो आपने वो chart show किया है बच्चों से कुछ questions पूछे बच्चों ने chart को देखकर ही सभी questions के answer देदी तो यह होता है the strong question next है शामपट question यानि कि blackboard question शामपट question में जो भी आपने आज पढ़ाया है उसकी summary लिख देंगे तो यह होता है शामपट question फ्रेंट्स वीडियो आपको कैसे लगी मुझे comment box में comment करके बताईए यदि आपकी कोई query है तो आप मुझे comment box में comment करके पूस सकते है वीडियो को like कर दीजिए और उसके साथ भी share कीजिए thank you friends